नमस्कार दोस्तों आप देख रही हैं वन इंडिया मैं हूँ आपके साथ प्रशान शर्मा नौफरवरी को खेले गए भारत बनाम वेस्ट इंडीज के बीच दूसरे वंडे मुकाबले में भारत ने वेस्ट इंडीज को 44 रनों से मात देते हुए श्रंखला में 2-0 की बढ़त बना ली है इस मैच में भारती बल्ले बाजों ने काफी निराश करके दिखाया जहां भारत का टॉप ओडर 50 रनों के भीतर ही सिमट गया वहीं अंत में भारते टीम जादा रन स्कोर बोर्ड पर नहीं लगा सकी इस मैच में भारत को जीत दिलाने का अगर किसी को श्रे जाता है तो वे गेनबाजों को जाएगा जिन्होंने कम लक्ष होने के बावजूद भी भारत को पूरे समय मैच में बनाये रखा लेकिन इस मैच के सबसे बड़े हीरो रहे यूवा तेज गेनबाज प्रसिद्ध कृष्णा जिन्होंने जबरदस्त गेनबाजी करते हुए वेस्ट इंडी स्टीम की खटिया खडिकी प्रसिद्ध कृष्णा ने 9 ओवर कराते हुए महस 12 रन दिये जिसमें गेनबाज ने 4 विकेट अपने नाम किये इससे पहले तक जितने भी मैच प्रसिद्ध कृष्णा ने खेले उन सभी में शुरुवाती ओवर में उन्हें काफी मार पड़ी लिकिन दूसरे वंडे में प्रसिद्ध कृष्णा ने करीबियाई बल्ले बाजो को मौका ही नहीं दिया उन पर हावी होने का आपको बता दे कि ये उनके वंडे करियर की सबसे शांदार गेनबाजी रही कृष्णा ने शुरुवात से ही भारत को मैच में बनाये रखा शुरुवाती विकिट निकाल कर उन्होंने वेसिंडीस टीम पर दबाव बनाया उसके बाद बाकी गिन बाजो को मौका मिला बल्ले बाजो पर हावी होने का इसला जबाब गेनबाजी के चलते प्रसिद्ध कृष्णा को प्लेयर आफ दी मैच से भी नवाजा गया बता दे कि छे मैचों में ये दूसरी बार हो रहा है जब प्रसिद्ध कृष्णा ने एक पारी में चार विकिट अपने नाम किये बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ